hey guys welcome back to switchleez मैं हुरुदीर कैसे हैं आप लोग guys आज हम लोग देखने वाले हैं fact mantra की एक video and इसका title बड़ा ही अजीब है यार phone video देखते देखते सगे भाई ने बहन को किया गर्भबती what brother sister marriage मतलब देश में मतलब देश दुनिया में यह सब क्या चल रहा है किसी औरी दिशा में तो चलो यार यह video देखते हैं और देखते भाई इस video में कौन-कौन से किस किस तरह के compilation है different different accidents के मतलब इसको accident ही कहेंगे और क्या कहेंगे तो चलो यार यह video देखते हैं और उसके बाद में इसके बारे में बहुत सारी बाते करनी हैं है ना तो चलो start करते हैं इस video को और उसके बाद में इसके बारे में बात करेंगे खेल खेल में गर्वती हुई 15 साल की बहन बलातकार, किड्नैपिंग, हत्या इस तरह की जुर्म की खबरें आए दिन आती रहती हैं लेकिन कुछ जुर्म ऐसे होते हैं जो नादानी में हो जाते हैं और पता भी नहीं चलता हम भी आज आपको राजस्थान के अलवर की एक ऐसी घटना के बारे में बताने जा रहे हैं जिसने भाई बहन के पवित्र रिष्टे को तार तार करके लग दिया जिससे सुनने के बाद आपकी आत्मा भी काप उठेगी क्योंकि इस घटना के सुनने के बाद आपको अंदाजा हो जाएगा कि कैसे एक मुबाईल फोन किसी की जिन्दगी चीन सकता है और भाई बहन को वो करने पर मजबूर कर सकता जिसके बारे में कभी किसी ने ना सूचा होगा आखिर ये पूरा मुद्दा क्या है इसे जाननी के लिए हमारे चैनल में इसी तरह बने रहेगा और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल फैक्ट मंत्रा को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटा-फट से इसे सब्सक्राइब करने ताकि इसी तरह की वीडियोज आप लगातार देखते रहें दोस्तों अभी कुछी समय पहले महरास्ट के वर्धा नाम के जिले में 6 लोगों का एक परिवार रहता था उस परिवार में दादा, दादी, बेटा, बहु और 13 साल का बच्चा और 15 साल की पूती रहती थी ये सभी लोग मेंद मजदूरी करके अपना पेट पालने के लिए राजिस्थान के अलवर पहुँच जाते हैं अब परिवार वहीं रहने लगता और मेंद मजदूरी करके परिवार अपना पेट पालता था एक दिन अचानक से ही दादी की नजर पूती पर पड़ जाती है पूती के हालत देखकर दादी काफी हैरान थी क्योंकि पूती का पेट सामाने से कहीं ज़्यादा बढ़ा हुआ नजर आ रहा था जब दादी अपनी पूती की पेट को ठीक धंक से देखती है तो उन्हें ये शक होता है कि कहीं ये गरवती तो नहीं अब दादी का शक कोई नहीं चाहता था कि यकीन में बदले इसलिए जब बेटा शाम को घर आता है तो दादी अपने बेटे से कहती है कि मुझे ऐसा मैसूस हो रहा है कि तुम्हारी बेटी के साथ कुछ खलत हुआ है इसलिए अगले दिन परिवार वाले उस 15 साल की बच्ची को ले कर एक अल्टरा सांट सेंटर चले जाते है जब उस बच्ची की जाच होती है तो वो 6 महीने की गर्वती होती है जिसे सुनकर पूरे परिवार के पैरों तले जमीन खिसक जाती है किसी को भी समझ में नहीं आता कि आखिर ये हुआ तो हुआ कैसे फर ये मामला पुलीस तक पहुंचता है पुलीस आसपास के लोगों से पूछताश करती है उस बच्ची से भी पूछताश की जाती है कि आखिर ये कैसे हुआ कहीं किसी ने उसके साथ जोर जबरदस्ती तो नहीं की या फिर बच्ची का प्रेम संबंध भी हो सकता था इन्हीं सब चीजों को जानने के लिए पुलीस बार बार बच्ची से पूछती है कि हाल ही में तुम्हारे साथ ऐसा क्या हुआ जो पहले कभी ने हुआ अब दोस्तों 15 साल की लड़की जो की कक्षा 9 में पढ़ती थी उसे तो ये पता नहीं था कि उसके साथ कितनी बड़ी अनूनी हुई है कुछ भी पता ना चलने के वज़े से परिवार बदनामी के कारण राजिस्थान के अलवर से वापस अपने गाउं महरास्ट के वर्धा में पहुंच जाता है महरास्ट पहुंचने के बाद परिवार वाले जब बच्ची का दोबारा से चेक अप करवाते हैं उन्होंने फैसला किया कि बच्ची के साथ हुई घटना के बारे में जान कर ही रहेंगे और फिर महरास्ट की पुलीस ने जब अपनी जाच परताल शुरू की तो सच्चाई के कुछ ऐसे पनने खुले जिसने सब कुछ दबाह करके रख दिया असल में दोस्तों हुआ ये था कि दिन में माबाप मजदूरी करने के लिए चले जाते थे गर में बूरे दादा दादी होते थे जो जादा इधर उधर चलते फिरते नहीं थे अपनी जगए पर बैठे रहते थे अब जाहिर सी बात है कि लॉकडाउन का समय चल रहा था तो स्कूल कॉलिज की सारी पढ़ाई ऑनलाइन हो रही थी ठीक ऐसे ही इन दोनों बच्चों की भी पढ़ाई घर से होती थी 13 साल का लड़का साथवी क्लास में पढ़ता था और 15 साल की लड़की वो 9 वी कक्षामे थी अब दोनों भाई बहन एक ही मोबाईल से पढ़ाई करते थे गरीब घर के बच्चे थे इसलिए उन्हें जाता कुछ पता नहीं रहता था ऐसे में जब एक दिन अचानक से मोबाईल पर पॉन साइट खुल जाती है तो उसमें आने वाली वीडियो को दोनों भाई बहन देखने लगते हैं बिना ये समझे कि इसमें आखिर हो क्या रहा है वीडियो ने दोनों के ही उपर इतना भयानक असा डाला कि जैसा जैसा उस वीडियो में हो रहा था वैसा वैसा ये दोनों करने लगे इन्हें लगा ये कोई खेल हो रहा है पर इन्हें क्या पता था कि आसा करने से इनकी जिन्दगी ही खेल बन जाएगी क्योंकि दोनों भाई बहने ये एक दुबार नहीं बलकि कई बार किया और उन्हें लगा कि इसमें कोई बुरा ही नहीं है हलागि घर वाले कभी इने पकड़ नहीं पाई कि उनकी घर पर कोई जादा ध्यान देने वाला था ही नहीं अगर किसी बड़े को पता चलता तो उनको समझाते लेकिन इस बारे में किसी को पता ही नहीं चला और इनकी ये कहानी चलती रही सब को लगा कि बच्चे पढ़ाई कर रहें लेकिन पढ़ाई के स्थान पर उनका अलग ही खेल चलता रहा और सगे भाई से सगी बहन प्रेगनेंट हो गई पुलिस का ये कहना है कि पुश्टाज के बाद ये बात सामने आई है कि दोनों बच्चों को बिलकुल अंदाजा नहीं है कि उन्होंने कितना बड़ा जुर्म किया है अब जाहिर सी बात है कि इस तरह की कंडिशन में क्या ही किया जाए ये पुलिस के लिए भी बहुत बड़ा सावाल है क्योंकि जुर्म तो हुआ है लेकिन ये जुर्म अंजाने में हुआ है और बच्चे भी बहुत छोटे है अब इसका क्या नतीजा निकलेगा ये तो आगे की कारवाही के बाद ही पता चलेगा इस पूरे मामले को जानने के बाद हम ये जरूर कह सकते हैं कि मातर एक मुबाइल फोन ने इन दोनों ही बच्चों के बच्चपन को अंधेरे से भर दिया खेल खेल में भाई बहन के बीच पनने वाले इस संबंध के बारे में आप लोगों ने तो सुन लिया अब ज़रा जान बूच कर अपनी ही बहन के प्यार में पढ़ने वाले इस भाई से मिल लीजिए दोस्ते मामला भुचपुर जिले का है जब एक घर की बेटी अचानक से गयाब हो जाती है घरवालों ने बेटी की तलाश में कोई कसर नहीं छोड़ी लगातार उसे ढूंडते रहे पर आखिरकार जब बेटी का कोई अता पता नहीं चला तो पिता ने ठक हार कर थाने में रिपोर्ट दशकर वा दी शायद उसकी बेटी का परण हो गया हो लेकिन कहानी में ट्विस्ट तो तब आया अगले ही दिन बेटी थाने पहुँच गई और उसने थानिदार को ये बताया कि वो शादी कर चुकी है पुलीस वालों ने पूश्टाश की और ये जानने की कोशिश की कि वो लड़का कौन है जिससे इस लड़की ने शादी की है तो लड़की का जवाब सुनकर थाने में मौजूद एक एक शक्स दंग रह गया लड़की ने अपने मूँसे खुद एक बूला कि उसने किसी होर से नहीं बलकि अपने ही भाई से शादी की है और अब वो इसका भाई नहीं बलकि इसका पती बन चुका है लड़की का ये कहना था कि उसने अपने ही भाई के साथ शारीरिक सम्बंध बनाई थे और इनका ये चक्कर कई सालों से चल रहा था लेकिन एक दिन अपने इसी सम्बंध के चकर में लड़की गर्वती हो गई अब घर पर तो लोग इस बारे में बता नहीं सकते थे इसलिए इन दोनों भाई बहनों ने भाग कर शादी करने का फैसला किया दोनों ने पहले तो पूरे रीती रिवाज के साथ मंदिर में शादी कर ली और फिर ये दोनों थाने पहुँच गए अब मामला इतना सीधा तो था नहीं जितना दिख रहा था क्योंकि अपनी ही भाई से शादी करना हमारे समाज के साथ साथ कानून में भी बिल्कुल सही नहीं माना जाता इसलिए पलीस वालों ने इस मामली को कोट तक महचा दिया जज ने जब पूरी जाँच परताल की तो उन्हें अपनी ही बहन के साथ नाजाई रिष्टा कायम करने के बाद उसे गर्वती करने और फिर उससे शादी करने ये सब को उसको सही नहीं लगा क्योंकि अगर इस तरह किसी एक को मंजूरी दे दी जाए तो पीछे पीछे पूरा काफिला इसी राह में निकल पड़ेगा और समाज एक अलग ही बुराई की तरफ पहुंच जाएगा इसलिए इस तरह की चीजों को बढ़ावा ना देते हुए कोट ने दोनों को ही गुनहगार समझा और सजा दी इन लोगों ने जो किया सु किया पर इनके इस कदम के वज़े से इनके परिवार वालों की कितनी बेज़ती हुई इसका इनको बिलकुल अंदाजा नहीं है मतलब आप खुद सूचिए दुनिया का सबसे पवित रिष्टा माना जाने वाले भाई बेहन के रिष्टे को जब लोग इस तरह शर्मसार करते हैं तो ये दुनिया भर में मौजूद जितने भी भाई बेहन है ये उन सब के मुह पर एक तमाचा है जानवर भी जब संबन्द बनाता है हमें नीचे कॉमेंट करके जरूर बताएं और इसी तरह की वीडियोस को लगातार देखते रहने के लिए हमारे चैनल फैक्ट मंत्रा को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें देखने के लिए शुक्रिया चलो यार यहाँ पर यह वीडियो खत्म क्या कहें अभी यहां पर कहने के लिए बचा क्या है यह पर मान सब्सक्राइब में जानकारी नहीं थी और यह केल खेल में हो गया प्यूंकि जस्ट फूरूलों परक्राई कर रहे थे और ऐसा पता है क्या इस चीज के लिए मेरे दिमाग में अगर कोई उपाय आता है तो वो सिर्फ यह है कि कोई ऐसा सॉफ्ट्वेयर कोई ऐसा मतलब रिस्ट्रिक्शन मोबाइल में होना चाहिए कि अगर आप 18 से नीचे के हैं ठीक है तो आपके बाद 18 भी क्या मतलब चलो मानलो 17 साल ञीक है 17 साल भी एक थीड़ा की जो छोती है 17 साल के लोग जो बच्चे होते हैं वह बड़े होने लगते हैं और काफी मच्चोर भी होने लगते हैं Catalunya फ्लिक तो 17 साल 18 साल को नीचे जो बच्चे सीन इनको अधरा साल से कम बच्चे ऐसा कुछ software या digitally कोई ऐसी link होनी चाहिए है न तो इससे ही थोड़ी बहुत थोड़ी बहुत क्या बहुत सारी मदद मिल सकती है अगर ऐसा कोई हमारी software इंजीनर्स जो है वो अगर इजाद कर सके इस type की कोई technology तो बहुत ज्यादा मदद मिलेगी और दूसरी बात जान भूच के अपनी ही बहन से मतलब शादी की और अग्सेफ्रेग्नेंट किया केवल यहीं मावला नहीं है यार ऐसी बहुत सारी नीज्य सी ऐसी बहुत सारी हजार वीडियोज भी हैं जिसमें भाई ही नहीं यहां तक कि खुद का बाप भी अपनी ही बेटी पर गंदी नजर रखता है और उसके साथ जिंदगी बर रहना चाहता है मतलब इस टाइब का है यह हमारे समाज में इस टाइब के भी समाजिक तत्व जो हैं मौझूद हैं और इस टाइब के लोग ना अंदर ही अंदर समाज को खोकला करते जा रहे हैं मतलब ये लोग ये समझते ही नहीं कि हाँ जो सामने वाला रिष्टा है हमारा वो एक बहुत ही ज़्यादा पवित्र रिष्टा है भाई तुम अपनी ही बेहन के साथ कैसे ये सब कर सकते हो कैसे उसके लिए सोच सकते हो ऐसा कुछ है ना और बेहन भी उसके साथ शादी कर क्य acha कि बेटे को कौन कहेगा से लगों की यह सोच है अब यहां कम पहलों कुछ नहीं होता है और कि निकाल देता क्यूंकि बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं कि बस लड़के की गलती माप कर देते हैं लेकिन लड़कयों को हमेशाạnhश्या पनिस्मेंट मिलती है ले हम एप यहां पर बहुत सारे इस ट्राइब के मामले खुल-खुल के सामने आ रहे हैं ठीक है और इन सब का आसर बहुत ज्यादा बुरा पड़ रहा है कि दोनों को सजा दी दोनों को सजा दी ठीक है ताकि लड़का हो या लड़की आगे चलके कोई भी ऐसी गलती करने से पहले दो बार सोचे कि हाँ नहीं सजा तो हमें हो सकती है है ना अगर हम इस टाइप का कोई कांड करेंगे क्योंकि यह सम्मिधान में भी नहीं है भाई कि सगे भाई वहन आपस में शादी कर सकते हैं ऐसा कुछ भी नहीं है तो बस यार यहां पर यह वीडियो खतम करते हैं और प्लीज अगर आपके आस पास ऐसे कोई लोग हैं तो देखके समझ के थोड़ा सा परक के उसके बाद मतल बाद